तो जैसा दोस्तों आप सभी को पता चल ही चुका हो, आज के इस वीडियो में बात करने जा रहे दसवीं के रिजल्ट के ऊपर। अभी अभी बिहार बोर्ड के द्वारा एक खबर आया है, खबर में क्या है, किस बात की खबर है, पूरी जानकारी के साथ इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं। तो दोस्तों वीडियो को आखिरी तक जरूर देखें। सो नमस्कार, मेरा नाम सोनू, आप देख रहे हैं education by Guptaji YouTube channel. Channel पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में एक बेल आइकन होगा उसको भी दबा ले ताकि लेटेस्ट वीडियो आपको मिलता रहे बिल्कुल फ्री। दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और साथ ही फेसबुक ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप में भी शेयर करें ताकि सब स्टूडेंट को यह जानकारी प्राप्त हो सके। तो चलिए दोस्तों इस कमाल की वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, यहाँ पे बताया गया है, पूरी जानकारी यहाँ पे दिया गया, तो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे बताया गया है कि Bihar board B S E B tenth result 2020, Bihar board के 10वीं के रिजल्ट का इंतजार कर रहे छात्रों के लिए राहत भरी खबर, जल्द ही आएगा परिणाम। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि अभी अभी यह आर्टिकल जारी हुआ है। तो यहाँ पे साफ साफ बताया गया है कि Bihar B S E B tenth result 2020, Bihar board के 10वीं के रिजल्ट का इंतजार कर रहे छात्रों के लिए राहत भरी खबर, जल्द आएगा परिणाम। चलिए इसके बारे में और विस्तार से जानते हैं नीचे। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे बताया गया है कि मूल्यांकन केंद्र निदेशक वे जिला शिक्षा पदाधिकारियों को सौंपी गई है कॉपियों की सुरक्षा की जिम्मेदारी। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं क्या बताया गया है कि मूल्यांकन केंद्रों निदेशक व जिला शिक्षा पदाधिकारी को सौंपी गई है कॉपियों की सुरक्षा की जिम्मेदारी। और यहाँ पे बताया गया है कि बिहार बोर्ड के अध्यक्ष आनंद किशोर के मुताबिक कोरोना महामारी से निपटने के लिए पूरे देश में लॉकडाउन है, ऐसे में कॉपी की जांच नहीं हो सकती थी। सभी जिला के शिक्षा पदाधिकारी और मूल्यांकन केंद्र निदेशक को इसकी सूचना दे दी गई है। सभी से कहा गया है कि तब तक उत्तर पुस्तिकाओं की सुरक्षा सुनिश्चित की जाए। और नीचे बताया गया है कि बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट पर जारी किए जाएंगे रिजल्ट। तो दोस्तों आप लोगों का जो 10वीं का रिजल्ट हुआ कौन से वेबसाइट पे जारी होगा, तो यहाँ पे देखिए बताया गया है। मैट्रिक परीक्षा का परिणाम बिहार बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट पर जारी किए जाएंगे। ज़्यादा जानकारी के लिए आप इस वेबसाइट पे नज़र बनाए रखें। तो दोस्तों इस वेबसाइट का लिंक वीडियो के नीचे दे दिए, वहाँ से जाके आप चेक कर सकते हैं अपना रिजल्ट, ठीक है। तो ज़्यादा जानकारी के लिए इस वेबसाइट पर भी आप जा सकते हैं, या हम आपको जो भी जानकारी बिहार बोर्ड से संबंधित निकलेगा हम आपको वीडियो के माध्यम से बता देंगे, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि लेटेस्ट वीडियो आपको मिलता रहे बिल्कुल फ्री। और दोस्तों और भी यहाँ पे बताया गया है, तो चलिए ये भी जान लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे बताया गया कि 2020 में लड़कों से करीब आधी रही लड़कियाँ की संख्या। दोस्तों यहाँ पे बता रहा है कि 2020 में लड़कों से करीब आधी रही लड़कियों की संख्या। यहाँ पे बताया गया बिहार बोर्ड की 10वीं परीक्षा में इस बार लड़कियों का आंकड़ा करीब आधा रहा।
पंद्रह लाख छात्रों में सात लाख तिरासी हजार चौंतीस लड़कियों ने परीक्षा दी। राज्य के तेरह सौ अड़सठ परीक्षा केंद्रों में बिहार मैट्रिक परीक्षा का आयोजन कराया गया था। तो दोस्तों इस बार जो कितने छात्र शामिल थे इस बार एग्जाम देने में, तो यहाँ पे देखिए साफ साफ बताया गया कि पंद्रह लाख छात्रों में सात लाख तिरासी हजार चौंतीस लड़कियों ने परीक्षा दी है। राज्य के तेरह सौ अड़सठ परीक्षा केंद्रों में बिहार मैट्रिक परीक्षा का आयोजन कराया गया था। ठीक है, और भी नीचे बताया गया है कि दोस्तों यहाँ पे देखिए मेन टॉपिक आपका यही है, कॉपियों का मूल्यांकन 14 अप्रैल के बाद होगा शुरू। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि कॉपियों का मूल्यांकन 14 अप्रैल के बाद होगा शुरू। और भी यहाँ पे बताया गया है कि बिहार बोर्ड ने बोर्ड परीक्षा की कॉपियों के मूल्यांकन को स्थगित कर 31 मार्च तक कर दिया था, जिसके बाद देश भर में लॉकडाउन हो गया और इसी के चलते बोर्ड ने मूल्यांकन शुरू करने की तारीख 31 मार्च से बढ़ाकर 14 अप्रैल कर दी। देश में 21 दिनों का लॉकडाउन है, जिसकी अवधि 14 अप्रैल को पूरी हो रही है। लॉकडाउन समाप्त होने के बाद मूल्यांकन का कार्य बोर्ड शुरू करेगा। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि कॉपियों का मूल्यांकन 14 अप्रैल के बाद होगा शुरू। ठीक है, जो लॉकडाउन खत्म होगा उसके बाद ही आप लोगों का कॉपियों का मूल्यांकन होगा। उसके 10 से 10 से 12 दिन के बाद आप लोगों का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा उस website पे। ठीक है, तो website का लिंक हम नीचे दे दिए हैं। और दोस्तों यहाँ पे और भी जानकारी दिया गया, यहाँ पे बताया गया है कि 2020 में आयोजित परीक्षा में पंद्रह लाख उनतीस हजार तीन सौ तिरानवे बच्चे शामिल हुए थे। दोस्तों यहाँ पे बताया गया कि 2020 में आयोजित परीक्षा में पंद्रह लाख उनतीस हजार तीन सौ तिरानवे बच्चे शामिल। कोरोना वायरस के मद्देनजर देश भर में लगे लॉकडाउन खुलने के बाद कुछ ही दिनों बाद बिहार बोर्ड मैट्रिक परीक्षा का रिजल्ट जारी करे देगा। इस बार बिहार में 10वीं की परीक्षा 17 फरवरी से शुरू होकर 24 फरवरी तक आयोजित हुई, जिसमें पंद्रह लाख उनतीस हजार तीन सौ तिरानवे बच्चे शामिल हुए थे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कितने बच्चे शामिल थे, तो पंद्रह लाख उनतीस हजार तीन सौ तिरानवे बच्चे शामिल हुए थे। और भी नीचे जानकारी दिया गया है, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि यह जानकारी यहाँ पे बताया गया छात्रों के लिए राहत भरी खबर, छात्रों के लिए राहत भरी खबर। और भी यहाँ पे बताया गया कि कोरोना वायरस के संक्रमण के बढ़ते खतरे को रोकने के लिए देश भर में लागू किए लॉकडाउन का असर बिहार बोर्ड में 10वीं के परिणाम पर देखने को मिल रहा है। हालांकि बिहार बोर्ड परीक्षा के 10वीं के परिणाम का इंतजार कर रहे छात्रों को राहत देने वाली खबर यह है कि बोर्ड जल्द ही मैट्रिक परीक्षा के नतीजों का ऐलान करेगा। तो दोस्तों आप लोग काफ़ी खुशखबरी का बात है, जो आप लोगों का रिजल्ट काफ़ी जल्द आने वाला है। यहाँ पे देखिए बताया गया है कि राहत का, छात्रों के लिए राहत भरी खबर। तो छात्रों के लिए राहत भरी खबर क्या है, तो बोर्ड जल्द ही मैट्रिक परीक्षा के नतीजों का ऐलान करेगा। ठीक है, दोस्तों यही था आज के इस वीडियो में जानकारी बिहार बोर्ड से संबंधित। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा शेयर करें और साथ ही फेसबुक ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप में भी शेयर करें ताकि सब स्टूडेंट का यह जानकारी प्राप्त हो सके। और दोस्तों चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में एक बेल आइकन होगा उसको भी दबा ले ताकि लेटेस्ट बिहार बोर्ड की पल पल की खबरें मिलता रहे बिल्कुल फ्री। और दोस्तों जब आप लोग का रिजल्ट जारी होगा, रिजल्ट देखने के लिए वीडियो के नीचे हम लिंक दे दिए, वहाँ से जाके आप क्लिक करके जो भी जानकारी मांगता है उसको भर के उसके बाद आपका जो रिजल्ट इंटरफेस आता है वह देख सकते हैं। और इंटरफेस आएगा तो उसको रिजल्ट जो आप लोगों का निकलेगा उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा या प्रिंट आउट करवा लीजिएगा या उसे डाउनलोड कर लीजिएगा ताकि भविष्य में आपको वह काम आ सकता है। ठीक है, तो यही था इस वीडियो में जानकारी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें और फिर मिलेंगे किसी और वीडियो के साथ। जय हिंद, आप सभी का दिन शुभ हो।